एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे, ठीक है, कि कैसे क्वेश्चन आंसर को लिखा जाता है। जैसे बहुत सारे बच्चों को क्वेश्चन आंसर लिखने नहीं आता, ठीक है, तो ध्यान से देखेंगे कि क्वेश्चन वर्ड्स जो होते हैं, जो भी क्वेश्चन पूछ रहा है उसका मतलब क्या है, क्या पूछना चाह रहा है वो प्रश्न में, अगर हम ये जान जाएंगे तो हम उसका आंसर लिख सकते हैं। जैसे ज़्यादातर प्रश्न, most of the time question starts with what. अधिकतर समय क्या होता है, क्वेश्चन जो होता है वो व्हाट से शुरू होता है, ठीक है। तो अगर प्रश्न में व्हाट पूछ रहा है तो हम आंसर में, Answer Writing में हम क्या लिखेंगे उसके बदले में, आंसर में हम उसके स्थान पर हमको क्या लिखना रहेगा, तो ध्यान से देखिएगा। व्हाट का मतलब वैसे हिंदी में तो क्या होता है सभी को पता है, ठीक। तो व्हाट में क्या लगा करके जब हम प्रश्न पूछते हैं किसी भी शब्द में, किसी भी सेंटेंस में, तो उससे हम वर्ब का पता लगाते हैं। किसका पता लगाते हैं? वर्ब का। तो हो सकता है उस प्रश्न में क्या पूछ रहा हो, वर्ब पूछ रहा हो। तो अगर उस प्रश्न में वर्ब पूछ रहा है तो उसमें सब्जेक्ट कोई दिया होगा और सब्जेक्ट के बाद हमको क्या लिख देना है, वर्ब लिख देना है। अगर ऐसा नहीं है तो व्हाट का मतलब ऑब्जेक्ट भी पूछता है। बाबू, जो हम पहले भी बता चुके हैं कि हमारा जो कोचिंग है वो रोड के साइड में ही है, बहुत मतलब बगल में ही है समझ लो। तो ये नॉइज़ आते रहेंगे तो थोड़ा सा सब्र रखना, ठीक। ये चैप्टर जो है, मतलब ये जो टॉपिक है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए बोर्ड एग्जाम को लेकर के। तो व्हाट जब आ जाएगा तो या तो ऑब्जेक्ट वर्ब पूछेगा या फिर ऑब्जेक्ट पूछेगा। अगर ऑब्जेक्ट पूछ रहा है तो सब्जेक्ट वर्ब उसमें दिया होगा, हम उसमें ऑब्जेक्ट को लिख देंगे तो हमारा आंसर कंप्लीट हो जाएगा। अगर ऑब्जेक्ट नहीं पूछ रहा है तो हो सकता है वो सब्जेक्ट ही पूछ रहा हो, ठीक। तो अगर सब्जेक्ट पूछ रहा होगा तो जो भी प्रश्न में पूछेगा वहां पे हम सब्जेक्ट ही लिख देंगे, वर्ब ऑब्जेक्ट उसमें पहले से ही गिवन होगा, दिया हुआ होगा, ठीक है। तो जो भी पूछेगा, व्हाट का मतलब क्या पूछ सकता है, या तो वर्ब या तो ऑब्जेक्ट या तो सब्जेक्ट, ठीक। तो व्हाट जब भी आएगा तो आपको यही देखना है कि प्रश्न में वर्ब पूछ रहा है, ऑब्जेक्ट पूछ रहा है या सब्जेक्ट पूछ रहा है। तो आंसर में उसी के अकॉर्डिंग अगर सब्जेक्ट पूछेगा तो उसको शुरू में लिखोगे, क्यों? क्योंकि सब्जेक्ट हमेशा शुरू में आता है, ठीक। सब्जेक्ट के बाद क्या आता है, वर्ब आता है। वर्ब के बाद क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। ये तो छोटे छोटे बच्चों को भी पता है, जो भी सिक्स सेवन्थ एट्थ वाले होंगे उनको भी पता होगा किसी भी सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट। तो व्हाट का मतलब हो सकता है वो सब्जेक्ट पूछ रहा हो, हो सकता है ऑब्जेक्ट वर्ब पूछ रहा हो, या हो सकता है ऑब्जेक्ट पूछ रहा हो। व्हाट के बाद दूसरा क्वेश्चन आता है हु।
तो हु में वो क्या पूछता है? सब्जेक्ट पूछता है। फिर उसके बाद आता है हुम, ये भी क्वेश्चन वर्ड ज़्यादा आते हैं। तो हुम में क्या पूछता है? हो सकता है ऑब्जेक्ट पूछ रहा हो या सब्जेक्ट पूछ रहा हो। तो जहां सब्जेक्ट होगा वहां ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों एक दूसरे के क्या हैं? कॉम्प्लीमेंट्री हैं, पूरक हैं एक दूसरे के, या तो सब्जेक्ट या तो ऑब्जेक्ट, या तो ऑब्जेक्ट या तो सब्जेक्ट, ठीक। वैसे हुम माने ऑब्जेक्ट ही पूछता है ज़्यादातर, ठीक, सब्जेक्ट नहीं। और हु माने होता है सब्जेक्ट का पता लगाने के लिए, तो यही भर रहने दीजिए, ठीक है। दोनों लिखने की या कंफ्यूज होने की ज़रूरत नहीं है। फिर आता है विच। विच माने ये कोई ऐसा ऑब्जेक्ट पूछ रहा है, विच माने कोई ऑब्जेक्ट जो नॉन लिविंग हो या कोई एक्शन। ये सबसे ज़्यादा तो यहाँ पे बाइक वाले परेशान करते हैं, बिना उसको हॉर्न बजाए बाइक वाले यहाँ से गुजर नहीं सकते। और लगातार देखिए, लगातार ये सब बजाते ही रहते हैं, मारते हैं, सब तबाह कर देते हैं। विच का मतलब वो क्या पूछेगा? ऑब्जेक्ट। तो ऑब्जेक्ट भी हो सकता है और सब्जेक्ट भी हो सकता है। तो व्हाट हो गया, हु हो गया, हुम हो गया, विच हो गया, हाउ, बस इसी की कमी थी एक, ठीक है। शांत हो गया जी आज तो पास में आके। हाउ माने क्या पूछता है वो? मैनर पूछता है। मैनर का मतलब क्या हो गया? तरीका या ढंग, तरीका या हाँ, बस बस बेटा तुम ही हल्ला मचा लो, हम पढ़ाए ना। तो तरीका या ढंग हो गया। मैनर कहाँ आता है? हम जानते हैं कि किसी भी आंसर में सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट के बाद क्या आता है? अदर वर्ड्स आते हैं। क्या आते हैं? अदर वर्ड्स आते हैं। तो इन अदर वर्ड्स में सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट सबको पता है, ठीक है। आंसर में सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होगा। इसके बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट के बाद अदर वर्ड्स आता है। इन अदर वर्ड्स में हम लिखते क्या हैं, ध्यान से देखिएगा, एडवर्ब ऑफ मैनर। क्या लिखते हैं? एडवर्ब ऑफ मैनर। या एक चीज और आता है इसमें, एडवर्ब ऑफ प्लेस। तीसरी चीज आती है एडवर्ब ऑफ टाइम। ये तीन चीजें किसमें आती हैं? अदर वर्ड्स में आती हैं। तो adverb of place manner, adverb of place और एडवर्ब ऑफ टाइम, तीन चीजें हो गई। अब अगर किसी भी सेंटेंस में हमको इसको लिखना है तो किस क्रम में लिखेंगे हम, तो ध्यान से देखिएगा, इसका यही है, सबसे पहले क्या आता है? मैनर आता है, फिर प्लेस आता है, फिर टाइम आता है। इसका मतलब अगर किसी भी सेंटेंस में आपसे टाइम पूछा जाए तो वो हमेशा कहाँ लिखते हैं, लास्ट में लिखते हैं। प्लेस टाइम से पहले लिखते हैं और मैनर को प्लेस से भी पहले लिखते हैं। यानी कि मैनर कहाँ रहेगा, ऑब्जेक्ट के बाद, प्लेस कहाँ रहेगा, मैनर के बाद। यानी कि हो गया सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, फिर क्या आएगा, मैनर, प्लेस और टाइम। ये हो गया हमारा सेंटेंस का स्ट्रक्चर। तो ये हाउ भी हो गया। उसके बाद क्या आता है, when. When का मतलब वही टाइम पूछेगा। वेयर, वेयर का मतलब ये प्लेस पूछ रहा है, तो ये भी हो गया हमारा। और एक आता है वाई। अब ध्यान से देखिएगा, ये भी इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि ज़्यादातर मतलब अधिकतर प्रश्न वाट से शुरू होते हैं, फिर आते हैं हाउ और वाई। इनकी मतलब जो वेटेज हैं, जो प्रश्न होते हैं, ये ज़्यादा होते हैं, what, how और वाई का। ये हु, हुम, हु का ज़्यादातर प्रश्न आ जाता है पोएट्री वगैरह में कि who is the poet of the poem. तो अगर आपको उस पोएट का नाम याद है शुरू में ही लिख दो। जैसे फॉग पोएम का पोएट कौन है, कार्ल सैंडबर्ग। तो वहां पे लिख देगा कि who is the poet of the given stanza. तो who is the poet of the given stanza. Fog का मान लीजिए स्टेंजा दिया हुआ है तो आप लिखेंगे हु को हटा देंगे, क्या लिख देंगे, Carl Sandburg is the poet of the given stanza. ठीक। वाई में क्या पूछता है, ये थोड़ा सा गौर करने वाली बात है कि वाई में, वाई का मतलब क्या होता है, वो रीजन पूछना चाह रहा है कि ये काम क्यों हुआ। ठीक है। हाउ में वो तरीका पूछ लेगा कैसे हो गया। ठीक है, तो रीजन भी पूछता है और एक चीज और पूछता है, और नहीं और ना लिखें या लिख दें। अगर रीजन नहीं पूछ रहा है तो क्या पूछ रहा होगा वो, पर्पज। क्या पूछ रहा होगा, पर्पज। ठीक है, तो रीजन को हिंदी में कहते हैं उद्देश्य। रीजन मतलब, सॉरी, रीजन का मतलब क्या हो गया, उल्टा लिख दिए हम। रीजन को हिंदी में कहते हैं कारण और पर्पज का मतलब उद्देश्य। ठीक, वो थोड़ा सा कंफ्यूज होके इधर उधर लिख दिए थे। ठीक, तो वाई में दो चीजें पूछ सकता है, इधर it can ask reason कारण, या पर्पज या उद्देश्य। ठीक, तो ये मतलब अधिकतर हमारे क्या होते हैं, क्वेश्चन वर्ड्स होते हैं। अब प्रॉब्लम यह है कि क्वेश्चन को, किसको, क्वेश्चन को आंसर में क्या करें, कन्वर्ट करें।
लेकिन कैसे, यही प्रॉब्लम है। कैसे क्वेश्चन को आंसर में कन्वर्ट करें या बदलें तो कैसे बदलेंगे? जैसे आप लोग पढ़े होंगे इंटेरोगेटिव सेंटेंस में बदलना, असर्टिव सेंटेंस में बदलना, अफर्मेटिव में बदलना, नेगेटिव में बदलना, तो ठीक उसी प्रकार क्वेश्चन को आंसर में बदलने के लिए, हाँ ये सब यही है बाबू। अगर दस बीस मिनट का वीडियो बनाना है तो पाँच मिनट तो उनकी हॉन्किंग ले लेती है हमारी। देख लो, ठीक है, थोड़ा बहुत पैसेंस रखना, जिसको देखना होगा देखेगा। अगर ये चीज़ तुमको आ गया तो जान लो बहुत हेल्पफुल होगा एग्जाम में। तो जिसको भी ट्रांसलेशन जिसका मजबूत होगा, ठीक है, वो एक ही चीज़ बहुत आसान हो जाएगा, मतलब उसको रटने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक, तो क्वेश्चन को आंसर में बदलने के लिए, ओहो, क्वेश्चन को आंसर में बदलने के लिए क्या करेंगे? सबसे पहले लिखते हैं सब्जेक्ट। ठीक, सब्जेक्ट के बाद क्या लिखेंगे? वर्ब। वर्ब में क्या चीज़ें होती हैं? दो चीज़ें होती हैं, हेल्पिंग वर्ब, हेल्पिंग वर्ब और मेन वर्ब। वर्ब दो चीज़ों से बनता है, हेल्पिंग वर्ब भी, मेन वर्ब भी। और वर्ब के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट भी दो चीज़ें होती हैं या दो ऑब्जेक्ट होते हैं, क्या क्या? इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट और डायरेक्ट ऑब्जेक्ट। इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट माने सजीव और इनडायरेक्ट ऑब्जेक्ट का मतलब निर्जीव, नॉन लिविंग थिंग्स। ठीक, उसके बाद हमारा आ जाएगा अदर वर्ड्स। अदर वर्ड्स में क्या कहते हैं? Adverb of manner, adverb of place और एडवर्ब ऑफ टाइम, मतलब एम पी टी। तो ये हो गया आंसर में बदलना। आंसर में बदलने के लिए जो हमारे हेल्पिंग वर्ब्स होते हैं उन्हीं पे थोड़ा हम फोकस करते हैं। हेल्पिंग वर्ब जैसे अगर क्वेश्चन do से शुरू है या डज से शुरू है या did say शुरू है तो हम क्या करेंगे? अगर क्वेश्चन डज से शुरू है या do से शुरू है और did say, किसी में से, ठीक, do does या did किसी में से शुरू है तो डू का मतलब क्या होता है? सब्जेक्ट के बाद हम कौन सा रूप लिखेंगे? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। ये ध्यान में रखिएगा। अगर मतलब क्वेश्चन में डू शुरू हुआ, हेल्पिंग वर्ब क्या है? डू है, तो जब हम आंसर में लिखेंगे तो do does did क्या कर देते हैं? हटाकर, do does did हटाकर, ठीक है, सब्जेक्ट के बाद फर्स्ट फॉर्म लिख देंगे, डज आ जाएगा, तो इसको हटाकर सब्जेक्ट के बाद क्या करेंगे? वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में यस, ई एस या आई ई एस जोड़ करके सब्जेक्ट वर्ब को किस में बदलेंगे, एक वचन में बदल देंगे। और डिड आएगा तो डिड को हटाकर सब्जेक्ट के बाद क्या लिख देंगे, वर्ब का सेकेंड फॉर्म। तो ये तीनों चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। डू को हटा करके वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिख देते हैं सब्जेक्ट के बाद, डज को हटा करके सब्जेक्ट के बाद वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लिखेंगे और उसमें यस, ई एस या आई ई एस जो भी लगाना होता है उसको उसी के अकॉर्डिंग ऐड कर देंगे। डिड को हटा करके सब्जेक्ट के बाद क्या लिखेंगे, सेकेंड फॉर्म लिखेंगे। ये हो गया हमारा क्वेश्चन को आंसर में कैसे कन्वर्ट करते हैं। अब हम ये बताएं या आप लोग पूछेंगे कि भाई do does did ही खाली नहीं आता है, अदर हेल्पिंग वर्ब्स भी हैं, ठीक है। तो do does did के अलावा थोड़ा सा यहाँ प्लेस नहीं बचा है, ठीक है, तो थोड़ा सा यहाँ पे देख लीजिएगा कि अगर do does या डिड को छोड़कर क्या करें, को छोड़कर, दिख रहा है ना, हाँ तब ठीक है। तो do does did को छोड़कर बाकी सभी हेल्पिंग वर्ब्स, बाकी सभी हेल्पिंग वर्ब्स जैसे is, M, छोटा हो जा रहा नहीं, is, am, are, was, were, will, shall, can, may, must, ठीक है, would, should, has, have, had, E T C इत्यादि। अभी और भी हेल्पिंग वर्ब्स हैं। अगर ये सब हेल्पिंग वर्ब्स आ जाएंगे, ध्यान से देखिएगा, do does did को छोड़ करके अगर ये सब हेल्पिंग वर्ब्स आ जाता है तो इसे सब्जेक्ट के बाद क्या कर देते हैं, ज्यों का त्यों, मतलब जैसा है वैसा ही लिख देते हैं, ज्यों का त्यों लिखते हैं। यानी कि अगर आ गया इज तो उसको उठा करके सब्जेक्ट के बाद लिख दो, एम सब्जेक्ट के बाद लिख दो, आर सब्जेक्ट के बाद लिख दो, हैज सब्जेक्ट के बाद लिख दो, have subject के बाद लिख दो। तो जो भी है will, shall, ये सब मॉडल्स होते हैं, ये तो चेंज नहीं होते हैं सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग, तो इसे ज्यों का त्यों लिख देते हैं। हैज, have, had अगर सब्जेक्ट दिया है तो उस उसके बाद में हम क्या कर देंगे, लिख देंगे। Is M R subject दिया है तो उसके बाद में is M R को लिख देंगे, ठीक। तो इस तरीके से हम क्वेश्चन को आंसर में बदलते हैं। अब इसके बाद इससे रिलेटेड जो भी टॉपिक होगा वो हम नेक्स्ट वीडियो में पढ़ेंगे। थोड़ा सा पैसेंस रखिएगा, थोड़ा सा नॉइज़ की वजह से, ठीक। Thank you.